Namaskar dosto, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस video में बात करेंगे बहुत ही effective homeopathic medicine acute condition में जिसका सबसे ज़्यादा मात्रा में यूज़ किया जाता है, जिसका नाम है Aconite nepellius. आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि हमारे शरीर में क्या साइन एंड सिम्टम देखने को मिलेंगे तो हमें इस मेडिसिन का यूज़ करना है, किन किन बीमारियों में, किन किन डिजीज़ों में इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है, किस पोटेंसी में आपको इस मेडिसिन का यूज़ करना है, 30 पोटेंसी में, 200 पोटेंसी में, 1m potency में, किस पोटेंसी में आपको इसका यूज़ करना है, Aconite nepellius के क्या क्या बेनिफिट्स है। आज के इस video में आपको Aconite nepellius के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। आपको क्या क्या डिजीज़ है जिसमें आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, एक्यूट कंडीशन में आपको किस तरह से मेडिसिन का यूज़ करना है, किस तरह से आपको मेडिसिन का रिपीटेशन करना है। दोस्तों यदि आपके घर में छोटे बच्चे हैं, बड़े बुजुर्ग हैं, तो एक्यूट कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। तो आप video को अंत तक देखें, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझें और मेडिसिन का यूज़ करके अपनी प्रॉब्लम को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए इस video को शुरू करते हैं। तो video शुरू करने से पहले यदि मेरे चैनल पे आप नए हैं, मेरा video आप पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें ताकि आने वाली ऐसी हेल्थ टिप्स, सारी जानकारी, सारी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल सके और जैसे ही मैं लाइव क्लिनिक चालू करूं तो आप मेरी लाइव क्लिनिक को ज्वाइन कर सकें। तो चलिए दोस्तों, बात करेंगे Aconite nepellius के बारे में। दोस्तों एकोनाइट बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। एक्यूट कंडीशन में सबसे ज़्यादा इसका यूज़ किया जाता है। यदि आपके घर में छोटे बच्चे हैं, बड़े बुजुर्ग हैं, ठंडी हवा में जाते हैं, सर्दी जुकाम खांसी हो जाता है, दर्द की प्रॉब्लम हो जाती है, अचानक से फीवर आ जाता है, तो इसका यूज़ एक्यूट कंडीशन में सबसे ज़्यादा मात्रा में यूज़ किया जाता है। दोस्तों सबसे पहले हम समझेंगे हमारे शरीर में क्या साइन एंड सिम्टम देखने को मिलेंगे तो हमें इस मेडिसिन का यूज़ करना है। फिर समझेंगे कौन कौन सी ऐसी बीमारी है जिसमें इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। फिर मैं आपको dose लेने का तरीका बताऊंगा और मेडिसिन आपको कहाँ मिलेगी। दोस्तों हम जो अभी यह video जो मैं आपको बता रहा हूं इसमें आपको पूरे लक्षण बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से लक्षण मिलेंगे तो आपको मेडिसिन यूज़ करना है। दोस्तों सेकंड video में जो भी Aconite nepellius में अपलोड करूंगा वह video में आपको बताऊंगा कि एकोनाइट का पेशेंट देखने में किस तरह से दिखेगा और कौन-कौन सी मेडिसिन के साथ इसका कंपैरिजन किया जाता है, क्या इसका एग्रावेशन होता है, क्या इसकी मॉडलिटीज़ होती है। आज के इस video में हम एकोनाइट में सिर्फ सिम्टम के बारे में बात करेंगे, डिसीज़ के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं एकोनाइट का सिम्टम। सबसे पहला सिम्टम सिम्टम है दोस्तों हेडेक। यदि आपको हेडेक की प्रॉब्लम है, काफ़ी लंबे समय से प्रॉब्लम है, एक्यूट कंडीशन में यदि आपका अचानक से सिर दर्द करने लगता है, ठंडी हवा में घूमने से आपको रिलीफ महसूस होता है, पर शुष्क ठंडी हवा में जाने से ही आपकी तकलीफ बढ़ जाती है, अचानक से बहुत ज़्यादा सीवियर दर्द होता है, अचानक से आपको ऐसा लगता है कि सिर बहुत ज़्यादा भारी हो गया है, सिर फटने लगेगा, इस तरह का आपका दर्द होता है तो एकोनाइट का उसमें यूज़ किया जाता है। 30 पोटेंसी में आपको यूज़ करना है, 4 बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में 10-10 मिनट में 5 बार आप मेडिसिन का यूज़ करें। इसके बाद मेडिसिन दिन में 3 बार यूज़ करें, सुबह दोपहर शाम। हेडेक की जो आपकी प्रॉब्लम है वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। हेडेक के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि छोटे बच्चे को हेडेक हो रहा है तो 30 पोटेंसी में यूज़ करना है, बड़े बच्चे को यदि हेडेक की प्रॉब्लम हो रही है तो 30 पोटेंसी में इसका यूज़ किया जाता है। बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। इसके बाद दोस्तों यह फीवर के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि अचानक से आपको फीवर हो जाता है, जैसे ही आप सर्दी, जैसे ही आप ठंडी हवा में घूमने जाते हैं या ठंडी हवा से आप घूम के आते हैं और आपको हले हल्की सी गले में खुजान सी होती है और खांसी चालू हो जाती है, फीवर आ जाता है, टेम्परेचर आपका बढ़ने लगता है और आपको हरारत सी लगने लगती है, वीकनेस जैसी आपको लगने लगती है और आपको लेटने का मन लग करता है, तो फीवर के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। इस तरह के यदि आपको लक्षण एक्यूट कंडीशन में देखने को मिल रहे हैं तो आपको 200 पोटेंसी में यूज़ करनी है। सुबह दोपहर शाम, सुबह दोपहर शाम कंटिन्यू 3 दिन तक आप यूज़ करें, जो आपकी फीवर की जो प्रॉब्लम है, एक्यूट कंडीशन की जो आपकी प्रॉब्लम है, वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दोस्तों यह एक्यूट कंडीशन में सबसे अच्छा काम करती है, पर क्रोनिक केस में भी इसका यूज़ किया जाता है। आप इस तरह से ना समझें कि आप एक्यूट कंडीशन में ही आपको इस मेडिसिन का यूज़ करना है, ठीक है। आप अच्छी तरह से समझ लीजिए, एक्यूट कंडीशन में भी यूज़ करते हैं और क्रोनिक कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज़ करते हैं, पर एक्यूट कंडीशन में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके बाद दोस्तों यह एंजाइटी के में बहुत ही अच्छा काम करती है, मेंटल टेंशन में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि अचानक से आपको एंजाइटी की प्रॉब्लम हो गई है, टेंशन आपको बनने लगी है, आपको किसी ने डांट दिया तो आपको एंजाइटी होने लगी, टेंशन बनने लगी आपके दिमाग में, तब एकोनाइट का यूज़ किया जाता है। सबसे पहले एकोनाइट को याद किया जाता है, उसके बाद किसी और अनदर मेडिसिन को याद किया जाता है। यदि आपको टेंशन की प्रॉब्लम है, किसी ने आपको डांट दिया, अचानक से आपको टेंशन बनने लगी, आप जैसे सर्विस करने गए आपको बॉस ने डांट दिया, यदि आप कहीं मार्केट गए अचानक से आपको किसी से झगड़ा हो गया तो आपको टेंशन बनने लगी, एंजाइटी होने लगी, तो उस केस में आपको 200 पोटेंसी में यूज़ करना है। 4 बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में, एंजाइटी टेंशन की जो प्रॉब्लम है आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। एक्यूट कंडीशन में आपको यूज़ किया करना है। इसके बाद दोस्तों यह असर करती है फियर, फियर यानी कि डर, डर के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। देखा होगा दोस्तों आपने, छोटे बच्चे स्कूल जाते हैं, मास्टर उनको डांट देते हैं, शिक्षक जो होते हैं कुछ गलती तो कर ही देते हैं बच्चे, अचानक से उनको डांट दिया, अब अचानक से डर गए, तो उस केस में इसका यूज़ किया जाता है। बच्चा डरा डरा रहता है, सहमा सहमा सा रहता है, स्कूल जाने के नाम से डरने लगता है। यदि किसी के आप आपने देखा होगा छोटे बच्चे को आप भी डराते होंगे कि पापा आएंगे अब मारेंगे, बच्चा डरा डरा सा रहता है और वो दुख धीरे धीरे उसे परेशान करने लगता है, वही बीमारी का रूप लेने लगता है। तब उसमें Aconite nepellius का काम, Aconite nepellius बहुत ही अच्छा काम करती है। बच्चे में 30 पोटेंसी का आपको मेडिसिन का यूज़ करना है, 4 बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में, दिन में 3 बार देना है, 15 दिन तक देना है। फियर की जो उनकी प्रॉब्लम है, डर जो उनके मन में बैठ गया है, उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। जैसे ही आपने देखा होगा बच्चे बहुत सारी ऐसी जगह में खेलने जाते हैं, बहुत सी ऐसी जगह में घूमने जाते हैं, अचानक से कुछ चीज़ उनके सामने आ जाती है जो उन्होंने कभी उन, उस चीज़ का फेस नहीं किया है। या जैसे एग्जांपल मैं आपको बताऊं, या अचानक से उन्होंने किसी एक्सीडेंट देख लिया, अचानक से उन्हें डर लगने लगा, फियर होने लगा, जिसके कारण बीमारी का रूप लेने लगा। बच्चा हमेशा डरा डरा सा, सहमा सहमा सा रहने लगा, पढ़ाई में उसका मन नहीं लग रहा है, अचानक से तबीयत ख़राब होने लगी है, मेरा बच्चा कैसे होने लगा, मम्मी बहुत चिंता करती है। तो उस केस में Aconite nepellius बहुत ही अच्छा काम करती है। इस बात का विशेष ध्यान रखें, जब भी ऐसी कंडीशन आती है तो Aconite nepellius का आप याद कर लें। इस लक्षण पे 30 पोटेंसी में आप यूज़ करें, 15 दिन तक आपने बच्चे को दें और बुजुर्गों को भी आपको देना है, बड़ों को भी इस मेडिसिन का यूज़ करना है। इस तरह की यदि लक्षण मिल रहे हैं तो एकोनाइट उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। लोअर पोटेंसी में देना है, 30 पोटेंसी में बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके बाद दोस्तों यह असर करती है cough, cold and flu, cataract में। आपको बार बार जुकाम की प्रॉब्लम हो जाती है, जरा सी आप ठंडी नम हवा में जाते हैं और आपको जुकाम हो जाता है, चाहे बच्चे हो चाहे बड़े हो चाहे बुजुर्ग हो, उनमें बहुत ही अच्छा काम करती है। आपको 30 पोटेंसी में यूज़ करना है, सुबह दोपहर शाम यूज़ करना है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। यदि आपको इसका टेस्ट अच्छा नहीं लग रहा है तो एक चम्मच पानी लेना है, आपको 4 बूंद सीधे उसमें डालना है और बच्चे को दे देना है, या आप भी ले सकते हैं। सुबह दोपहर शाम इस तरह से मेडिसिन यूज़ करें, कफ कोल्ड कैटरेक्ट की जो प्रॉब्लम है आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद यह असर करती है थ्रोट इन्फेक्शन में। यदि आपको गले में बार बार इन्फेक्शन हो जाता है, कुछ भी आप ठंडी चीज़ खाते हैं तो आपको बार बार इन्फेक्शन हो जाता है, निगलने में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, दर्द सा महसूस होता है, गले में ईचिंग होती है, तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। एकोनाइट आपको 200 पोटेंसी में यूज़ करना है थ्रोट इन्फेक्शन में। इसके बाद दोस्तों यह असर करती है हमारी रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट सिम्टम पे। यदि आपको खांसी की प्रॉब्लम है, जब भी आप कुछ ठंडी चीज़ खा लेते हैं आपको खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है। आपको स्पेशली यदि रात में बहुत ज़्यादा खांसी चलती है, जब भी आप बिस्तर में सोने जाते हैं आपको खांसी चलने लगती है, आधी रात में आपको खांसी चलने लगती है, ठंडी हवा में गए खांसी की प्रॉब्लम हो गई, नम हवा में गए खांसी की भी आपको प्रॉब्लम हो गई, कुछ ठंडी चीज़ खा लिए तो खांसी की प्रॉब्लम हो गई, तो उसमें Aconite nepellius बहुत ही अच्छा काम करती है। 200 पोटेंसी में यूज़ करना है। खांसी में किस तरह से आपको यूज़ करनी है, एक्यूट कंडीशन में आपको 10-10 मिनट में 4 बूंद 5 बार लेनी है, इसके बाद 6 बार लेनी है, आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। यदि आपको खांसते खांसते रात में नींद जगी तो एक बार आप मेडिसिन का रिपीटेशन भी कर सकते हैं, आपकी जो खांसी की प्रॉब्लम है बहुत ही पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों यह असर करती है हमारी आइज़ में, आंखों में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको आंख में बार बार इन्फेक्शन होते रहता है, जब भी आप घूमने जाते हैं, घूमने के आने के बाद आपकी आंखें पूरी रेड हो जाती है और बहुत ज़्यादा उसमें ईचिंग होती है, तो एक्यूट कंडीशन में आपको यूज़ करना है एकोनाइट का 200 पोटेंसी में यूज़ करना है। आपकी जो आँख की ईचिंग की जो प्रॉब्लम है, हल्का सा दर्द उसमें होता है, तो उसमें बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। इसके बाद यह असर करती है दोस्तों हमारे ईयर्स में, कान को में यदि आपको दर्द की प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे ही आप कहीं से बाहर से आए, कान में हल्का सा पानी चला गया, या आप नहाने गए, नहाने के बाद यदि आपके कान में पानी चला गया और उसमें बहुत ज़्यादा ईचिंग होने लगी, बहुत ज़्यादा खुजाने होने लगी, तो आपको एकोनाइट का यूज़ करना है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। 4 बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में लेना है, 200 पोटेंसी में लेना है, आपकी जो प्रॉब्लम है वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। के बाद दोस्तों यह असर करती है न्यूराल्जिया के केस में। न्यूराल्जिया के केस में बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। एक्यूट कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। जब भी ठंडी नम हवा में जाते हैं और आपको नसों में दर्द होने लगता है, मालिश करने से थोड़ा सा रिलीफ महसूस होता है, तो वहाँ पे Aconite nepellius बहुत ही अच्छा काम करती है। इसमें आर्निका भी बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। नम शुष्क हवा में जाने से आपकी प्रॉब्लम बढ़ गई है, तब वहाँ पे आपको एकोनाइट यूज़ करनी है। इसके बाद यह साइटिका में न्यूरा साइटिका में बहुत ही अच्छा असर करती है। यदि आपको साइटिका की प्रॉब्लम है, काफ़ी लंबे समय से प्रॉब्लम है, जैसे आप ठंडी हवा में जाते हैं आपकी प्रॉब्लम बढ़ जाती है, बहुत ज़्यादा सीवियर दर्द होता है, मालिश करने से थोड़ा सा रिलीफ महसूस होता है, तो उसमें Aconite nepellius बहुत ही अच्छा काम करती है। आपको 200 पोटेंसी में कर, यूज़ करना है, सुबह शाम सुबह शाम कम से कम वन मंथ तक इस मेडिसिन का यूज़ करना है। आपकी जो प्रॉब्लम है साइटिका की, न्यूराल्जिया की, वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों यह असर करती है रूमेटिज्म में। यदि आपको कहीं भी ज्वाइंट पेन की दर्द की शिकायत होती है, एक्यूट कंडीशन में होती है, थोड़ा सा काम करने के बाद आपको थोड़ा सा दर्द महसूस होने लगता है, हरारत सी महसूस होने लगती है, फीवर आपको लगने लगता है। यदि आप कहीं बाहर घूमने गए हैं, जॉगिंग करने गए हैं, आपको ठंडी हवा लगी, ठंडी हवा लगने से आपके हाथ पैरों में दर्द होने लगा और उसके बाद फीवर सा हो आपको लगने लगा और खांसी सी हल्की चलने लगी, तो आपको एकोनाइट यूज़ करनी है। 200 पोटेंसी में सुबह शाम 5 दिन यूज़ कीजिएगा, आपकी जो रूमेटिज्म दर्द की जो प्रॉब्लम है वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों यह असर करती है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में। यदि आपको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन बार बार होते रहता है, ठीक हो जाने के बाद फिर से आपको ईचिंग, खुजान, जलन की आपको प्रॉब्लम होती है, तो उसमें Aconite nepellius बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपकी यूरिन बूंद बूंद करके होती है और आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, ईचिंग होने लगती है, खुजान होने लगती है, वहाँ पे बर्निंग आपको महसूस होने लगती है, तो उसमें यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। ठंडी ठंडा पानी डालने से आपको एग्रावेशन हो जाता है, चाहे वह मेल्स हो चाहे वह फीमेल्स हो, उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके बाद दोस्तों यह असर करती है पैरालिसिस के केस में, एक्यूट कंडीशन में जैसे ही वह ठंडी में हवा में जाते हैं और ठंडी हवा से जैसे ही आते हैं उनको पैरालिसिस का हल्का सा असर होने लगता है, तब आपको वहाँ ना, ना ही कॉस्टिकम यूज़ करनी है, ना ही वहाँ पे आपको जेलसीमियम यूज़ करनी है, वहाँ पे आपको Aconite nepellius यूज़ करनी है। एकोनाइट उस केस में बहुत ही अच्छा काम करती है, बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट है एक्यूट कंडीशन में। तुरंत ही आप यहाँ मेरा वीडियो देख रहे हैं तो इस बात को हमेशा याद रखना, आपको उस कंडीशन में एकोनाइट यूज़ करनी है। एकोनाइट आपको पाँच दिन यूज़ करनी है, पाँच दिन के बाद आप जेलसीमियम, कॉस्टिकम मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं, डलका मारा, उसके बाद आपको यूज़ करनी है एकोनाइट के बाद, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ फीवर के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको एक्यूट कंडीशन में फीवर की प्रॉब्लम हो, चाहे बच्चे हो चाहे बुजुर्ग हो चाहे बड़े हो, उसमें यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है, चाहे वह टाइफाइड फीवर हो चाहे वह मलेरिया का फीवर हो, किसी भी तरह का फीवर हो, एक्यूट कंडीशन में यदि आपको तुरंत ही स्टार्ट हुआ है, घर में आप Aconite nepellius रखें, तुरंत ही आपको एकोनाइट लेनी है। बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। दोस्तों इस तरह से आपको मेडिसिन यूज़ करना है। यह जो साइन एंड सिम्टम है इस तरह से आपको मेडिसिन यूज़ करना है। दोस्तों यदि आपको डिसीज़ बताऊं तो जो मैंने आपको लक्षण बताए थे इस तरह आपको मेडिसिन यूज़ करनी है। पहले नंबर पर दोस्तों मैंने आपको हेडेक बताया था, दूसरे नंबर पर दोस्तों आपको फियर डर, फियर डर बताया था। इसके बाद एंजाइटी डिप्रेशन में इसका बहुत ही अच्छा काम है। इसके बाद रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट सिम्टम में बहुत ही अच्छा काम करती है। जो भी मैंने आपको डिसीज़ और जो भी लक्षण बताए हैं, इस तरह से आपको उस केस में यहाँ मेडिसिन यूज़ करनी है। दोस्तों बात कर लेते हैं डोज की। मैंने आपको डोज भी बताते चला हूँ। 30 पोटेंसी में आपको इसका यूज़ किया जाता है। सुबह दोपहर से हम सुबह दोपहर से हम कंटिन्यू 15 दिन से एक महीने आपको यूज़ करना है। इसके बाद 200 पोटेंसी में दिन में एक बार यूज़ किया जाता है। एक्यूट कंडीशन में सुबह से आप यूज़ किए जाते सुबह से आप यूज़ करना है। 4 बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में एक्यूट कंडीशन में 200 पोटेंसी में बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। कम से कम 1 मंथ तक आप मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आता है 1 M potency. 1 M potency में इसका वीकली यूज़ किया जाता है। यदि आपको क्रोनिक कंडीशन है तो आप वीकली मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, मेडिसिन का रिपीटेशन कर सकते हैं। इस तरह से दोस्तों आपको मेडिसिन का डोज लेना है, इस तरह से आपको मेडिसिन का रिपीटेशन करना है। आशा करता हूँ दोस्तों मेरा यह वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर दें। यदि आपके परिवार में, फैमिली में यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वह इस Aconite nepellius को अपने घर में रख सके और एक्यूट कंडीशन में अपनी प्रॉब्लम को पूरी तरह से ठीक कर सके। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।